हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर। हिस्ट्री का चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है हर एक क्लास के बच्चों के लिए, खास तौर पे जो यूपीएससी एग्जाम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फ़ायदा उठा सकते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी उनके लिए रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। मुगल का जो है साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार हुआ। देखिए, बहुत काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मुगल एम्पायर का जो है भारत में विस्तार किस प्रकार हुआ। तो इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेवारी तो जाता है बाबर की। कहते हैं बाबर ने ही भारत में जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना किया था और उसके बाद देखा जाए तो ढाई तीन सौ साल तक जो है मुगल के साम्राज्य भारत में स्थापित थे। तो ये बहुत बड़ी बात आती है, ठीक है। अगर देखें पहला पॉइंट के अंतर्गत बाबर का आगमन। बाबर जो था 1526 से लेकर 30 ईस्वी तक अपना जीवन यापन किया और बहुत इंपॉर्टेंट समय अवधि में इसने जो है कार्य भी किया। यानी देखा जाए चार वर्ष का जो है इसका राज्य शासन था, लेकिन बहुत काफ़ी सुचारू था। कहते हैं बाबर शुरू से ही जो है बचपन के कुछ उम्र में आगे बढ़ा, बारह साल का हुआ तभी से जो है संघर्ष करता रहा, क्योंकि उसकी जब पिता की मृत्यु हो गई तो उसको बहुत तरीके से जो है उसको प्रॉब्लमों का सामना करना पड़ा और इस बेस में जो है उसने बहुत से युद्ध लड़े और तब जाके आखिरी वक्त में जब चार साल बचा उसके जीवन का तो उसने भारत पर रुख किया और भारत में जो है कई राज्यों को अपने रूल रेगुलेशन और अपनी चालाकी से जो है भारत को जो है जीत लिया और उस समय से मुगल एम्पायर का जो है वहाँ पर नींव डालने में सफल हो गया। तो इसी पे जो है हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आखिर इन सब चीज़ों में जो है बाबर ने किस चीज़ों का हेल्प किया, कैसे जो है अपने राज्यों को स्थापित करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो आप जो है इसी तरह Tripan study centre के साथ बने रहें। कहते हैं बाबर का आगमन, यानी समय काल जो है पंद्रह छब्बीस से लेकर तीस में भारत की आगमन हुई थी बाबर का। सन कहते हैं चौदह सौ चौरानवे में बाबर बारह वर्ष की उम्र में अपने पिता की मृत्यु के उपरांत बाबर जो है ट्रांसकोयाना में एक छोटी सी जागीरी फरगाना की राजगद्दी पर बैठा। यानी देखा जाए जब वह बारह वर्ष का था तो उसी उपरांत उसकी पिता की मृत्यु हो गई थी और वो बहुत बड़ा साम्राज्य का मालिक नहीं था, सिर्फ ट्रांसकोसियाना के एक छोटे से जागीर फरगाना की जो है राजगद्दी पर बैठा और मध्य एशिया में उस समय बहुत अस्थिरता थी। यहाँ पर अस्थिरता का मतलब होता है कि वहाँ पर हर समय मार काट, ठीक है, हर तरह से परेशानी ही परेशानी थी, यानी चारों तरफ से अस्थिरता का माहौल बना हुआ था। बाबर को अपने ही अभिजात वर्ग से विरोध का सामना करना पड़ रहा था, यानी बाबर को दूसरे व्यक्तियों से सामना नहीं करना पड़ रहा था, अपने ही राज्य अपने ही लोगों से जो है सामना करना पड़ रहा था और अपने ही रिश्तेदारों से ये लड़ रहा था अपना दायित्व, अपना कर्तव्य के लिए, अपना जो है अधिकार के लिए। यद्यपि वह जो है समरकंद को जीतने के लिए समर्थ था, परंतु बहुत जल्द ही उसे पीछे हटना पड़ा, क्योंकि उसके सामने ही कुलीनों ने साथ छोड़ दिया था, यानी जो उसके साथी थे वो सभी व्यक्तियों ने जो है उसका साथ छोड़ दिया था। कुलीनों का अर्थ होता है अमीर लोग। उसे जो है अक्सबेयुंग के हाथों में फरगान को हराना पड़ा। तो ये बहुत बड़ी उसके लिए विडम्बना थी, क्योंकि उस समय उसका सिर्फ बारह वर्ष का ही उम्र था। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात फैक्ट के रूप में था कि तैमूरियन यानी तैम, तैमूर वंश, कहते हैं बाबर मध्य एशिया को जीतने वाला महान विजेता तैमूर और बहुत ही विशिष्ट महान विजेता चंगेज खान के वंश से था। अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आ जाता है कि इसका जो था, कहते हैं बाबर जो था मध्य एशिया को जीतने वाला तैमूर और महान विजेता चंगेज खान के वंश से संबंधित था। अपनी माता के पक्ष से वह जो था मंगोल वंश से संबंधित था, यानी इसकी माँ जो थी मंगोल वंश से संबंध रखती थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर यूपीएससी एग्जाम वाले बच्चों के लिए कि उसकी माता जो थी यहाँ पर बाबर की, वो जी थी जो थी मंगोल वंश से संबंध रखती थी और पिता की ओर से जो महान सेनानायक तैमूर से संबंध रखता था। तो आप समझ सकते हो कि बा कहते हैं बाबर के खूनों में दो राज्य वंश के खून दौड़ रहे थे और काफ़ी ये पावरफुल था। ठीक है, तैमूर वंश के संबंध होने के कारण मुगलों को जो है तैमूरियन भी कहा जाता है। यानी अगर देखिए मुग जो है यहाँ पर मंगोल यानी तैमूरियन भी कहते हैं मुगलों को। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि तैमूरियन के नाम से भी जो है मंगोल जाने जाते हैं। और क्यों जाने जाते हैं? क्योंकि इसका संबंध, माता का संबंध मंगोल वंश से था और जो पिता का संबंध था वो था किससे, पता लग ही गया होगा आपको कि तैमूर से था, जो कि काफ़ी यहाँ इंपॉर्टेंट को दर्शाता है। मध्य एशिया में बाबर को शासन को आरंभिक काल में बहुत कठिनाई संघर्ष करना पड़ा और इस पूरी अवधि के दौरान वह जो है हिंदुस्तान की तरफ बढ़ने की योजना बनाता रहा, क्योंकि उसका सबसे पहला मकसद था कि हिंदुस्तान ही जीतना था, लेकिन उस समय कंडीशन उसके पक्ष में नहीं था। और अंततः जब पंद्रह सौ सतारह में बाबर ने भारत की ओर बढ़ने का दृढ़ निश्चय किया तो सबसे बड़ी बात थी कि उस समय जो था यहाँ पर लोधी वंश का अंत के कगार पे था, यानी जो शासक था वो बहुत ही कमज़ोर था और उसको हराना बहुत ही आसान था। ठीक है, क्योंकि कहते हैं कि उस समय बेशक बाबर के पास सैनिकों की कमी थी, लेकिन फिर भी उनके सैनिकों में एक जोश थी, एक अपने कुछ कर गुजरने की शक्ति थी, पावर थी। तो उसी दृढ़ निश्चय से उसने भारत की तरफ रुख किया और भारत में उस दौरान कुछ उथल पुथल ने भी बाबर को भारत पर आक्रमण करने की योजना पर जो है अमल करने में मदद कर दी, क्योंकि आपको पता है कि उस समय हर एक जो मुखिया हुआ करते थे, जो क्षेत्र के राजा हुआ करते थे, वो जो है अपना कब्जा दिखाना चाहते थे और खुद को स्वतंत्र राजा घोषित करना चाहते थे, जो कि बहुत बड़ी विडंबना थी। और यही बात का जो है बाबर ने फ़ायदा उठाया, क्योंकि यहाँ पर जो था हिंदुस्तान में आपस में ही राजाएँ लड़ रहे थे, आपस में जो है राजवाड़े लड़ रहे थे, जिसके वजह से जो है बाबर को बहुत ही जो है अच्छा कंडीशन मिल गया। और इसमें जो है हाथ धोना उसके बहुत आसान पड़ गया, क्योंकि कहते हैं ना दो बिल्लियां जब लड़ती है तो तीसरा जो है फ़ायदा उठा के चला जाता है। तो वही बात यहाँ पर था, आपस में यहाँ के राजाएं लड़ रहे थे तो तीसरा व्यक्ति जो है फ़ायदा उठाना स्वाभाविक बात है, तो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट भी यहाँ रखता है। कहते हैं सिकंदर लोदी की मृत्यु के उपरांत उभरी भारत की राजनीति अस्थिरता परिस्थिति ने उसे सोचने का मौका दिया कि लोधी साम्राज्य में कितना राजनीतिक असंतोष और अव्यवस्था फैली हुई थी। यानी आपको पता है जब सिकंदर लोदी की मृत्यु हुई तो भारत की राजधानी में राजधानी में उथल पुथल सी मच गई। भारत के जो है कहते हैं साम्राज्य में बहुत बड़ी संकट का सामना करना पड़ा इस समय, क्योंकि लोधी साम्राज्य में इतना काफ़ी कुशल व्यवस्था नहीं थी। इसी दौरान कुछ अफगानी सूबेदारों के साथ परस्पर संघर्ष भी हुआ और सबसे बड़ा कारण था यह अफगानी सूबेदार, जिसके वजह से जो है लोधी वंश का जो है जो आखिरी शासक था उसके लिए जो है सूबेदारों का जो है सामना करना संभव नहीं था। यानी एक तरफ से कहें तो दौलत खान लोधी के लिए कहते हैं इतने विशाल जो है साम्राज्य को कंट्रोल करना संभव ही नहीं था। उसमें से एक प्रमुख जो सूबेदार था दौलत खान लोधी, जो पंजाब को एक विशाल भूभाग के सूबेदार था। कहते हैं मुबारक का राजपूत राजा राणा संगा भी इब्राहिम लोधी के खिलाफ अधि, अधिकार जताने के लिए जोर आजमाइश कर रहा था। यानी सबसे बड़ा जो था राणा संगा था। राणा संगा जो था इब्राहिम लोधी के खिलाफ अधिक से अधिक षड्यंत्र रच रहा था और अपनी जोर आजमाइश कर रहा था और शासन प्राप्त करने के लिए हर संभव कोशिश कर रहा था। उत्तर भारत भारत में अपने प्रभाव के क्षेत्र बढ़ाने की कोशिश भी कर रहा था और दोनों ही बाबर को संदेश भेजकर उसे भारत पर आक्रमण करने का न्यौता दिया। यानी देखा जाए तो राणा संगा की जो है गलत नीति और उसको जो है अपने साम्राज्य को विस्तार और राज्य करने की जो लालसा थी, इन बातों से जो था बाबर के रास्ता को जो है साफ कर दिया। और देखा जाए तो राणा संगा ने ही बाबर को संदेश भेजा कि भारत की स्थिति सही नहीं है और वो आके यहाँ पर अपना अधिकार जताने की कोशिश करे। तो यही बात यहाँ पर आता था कि राणा संगा के दौलत खान लोधी के आमंत्रण के शायद बाबर के उत्साह किया होगा। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो व्यक्तियों के कारण जो है यहाँ बाबर बाबर की आगमन हुई, एक रंगा शागा और दौलत खान लोधी के कारण। इन्हीं दोनों के कारण जो है भारत में आमंत्रण किया गया बाबर का, और बाबर जो है बहुत उत्साह के साथ भारत पे आक्रमण करके कई हिस्सों को जीत लिया। बाबर भी रहा यानी 1519 से लेके 1520 ईस्वी।
उसके पश्चात सिलाकोट, सिलाकोट और जो है पंजाब में लाहौर, जो कि 1524 को जीतने में कामयाब हुआ। यानी बाबर के देखे तो यहाँ पर अभियानों की जो लड़ी लगी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी और भारत के लिए बहुत ही जो है सही नहीं था। तो इसमें जो है बाबर ने सबसे पहले वीरा के ऊपर जो है 1519 से लेकर 20 में अपना जो है विजय अभियान को कायम रखा। उसके बाद सिलाकोट को जो 1520 ईस्वी में उसने विजय हासिल की और पंजाब में लाहौर को जो है 1524 को जीतने में कामयाब हुआ। अंत में इब्राहिम लोदी और बाबर की सेनाओं का सामना जो है 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में हुआ। आपको पता ही होगा कि पानीपत के जो युद्ध था बहुत ही महत्वपूर्ण था, जिसमें ने पूरा इतिहास को ही बदल के रख दिया। और ये कई मायने में एग्जाम में आता है कि पानीपत की युद्ध कब हुई, किसके बीच में हुई, ठीक है, और इसका क्या परिणाम निकला। तो ये सारे प्रश्न का उत्तर जो है आपको इसी में मिलेगा, समझने की कोशिश कीजिए, सब मिलेगा। तो आपको पता लग ही गया है कि पानीपत के युद्ध जो था इब्राहिम लोदी और बाबर में हुआ था, कब हुआ था, 1526 में, और यह स्थान कहाँ गवाह बना, पानीपत का। बाबर की सेना में कम संख्या में सैनिकों के बावजूद उनकी सैनिक व्यवस्था बहुत ही श्रेष्ठ थी। देखा जाए तो बाबर की संख्या बहुत ही कम थी, यानी इतने संग सेना से जितना संभव नहीं था, लेकिन कहते हैं एक व्यक्ति अगर उसकी इच्छा हो तो कहते हैं जहाँ को जीत लेता है। ऐसे ही सैनिक जो थे उस बाबर में सम्मिलित थे। पानीपत की लड़ाई में बाबर की जीत उसके सैनिक पद्धतियों की एक बड़ी जीत थी। बाबर की सेना में सिर्फ बारह हजार सैनिक थे, जबकि इब्राहिम के पास औसतन एक लाख सैनिक बल थे। अब देखिए बारह हजार सैनिक और एक लाख सैनिक में कितना अंतर है, लेकिन कहते हैं जिसके पर कार्य कुशलता है वो अच्छे से अच्छे जो है जीत हासिल कर सकता है। जैसे मान लीजिए अगर आपके पास अच्छे पढ़ने का टेक्निक है, अच्छे रूल रेगुलेशन है, तो आपके लिए पढ़ना कोई मुश्किल काम नहीं होगा, ठीक है। जैसे बारह हजार ने एक लाख को हरा सकता है, तो आप अपने कुछ बचे हुए समय, जो कि एग्ज़ाम का टाइम आने वाला है, उन्हीं टाइमों को बचा के अगर आपने अच्छे से अध्ययन किया, अच्छे से पढ़ाई किया, तो संभवतः है कि आप जो इतने महीनों में नहीं कर सके वो कुछ घंटों और कुछ दिनों में ही करके दिखा दोगे और कामयाबी के जो है डगर पे चल दोगे। तो यही बात यहाँ पर जो है बाबर के सैनिकों ने भी किया। कहते हैं बारह हजार सैनिक से उसने जो है भारत पे विजय हासिल किया, जो बहुत बड़ी और बहुत इंपॉर्टेंट बात रखती है यहाँ पर जो है सैनिक श्रेष्ठता की, सैनिक संगठन की। तो कहते हैं अगर आपके पास कोई सैनिक संगठन है, समझदारी है, तो उसको आप बहुत आसानी से संचालित कर सकते हो। लेकिन अगर मान लीजिए अगर एक लाख सैनिक है और सैनिक को जो है कंट्रोल करने वाले जो है बहुत अलग-अलग तरह के लोग हैं, अलग-अलग बंदे कंट्रोल कर रहे हैं, तो शायद एक लाख सैनिकों को संभालना बहुत ही मुश्किल पड़ जाएगा।
यही बात यहाँ पर जो हुआ लोधी के साथ हुआ, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था। बारह हज़ार सैनिकों को जो बाबर ने बहुत आसानी से संगठित किया और इसको जो हर एक नीतियों का जो है अनुसरण किया। लेकिन वहीं पे अगर दूसरी तरफ हम देखें इब्राहिम लोधी को, जो एक लाख सैनिक बेशकली लेके आ गया, संख्याओं में खड़ा कर दिया, लेकिन इसके जो है प्रणाली कंट्रोल करने की प्रणाली बिल्कुल ही बेकार थी, जिसके वजह से बारह हज़ार सैनिकों ने एक लाख सैनिकों को हरा दिया। युद्ध के दौरान में आमने सामने की लड़ाई में बाबर की जो युद्ध नीति बहुत ही अद्वितीय थी। कारण क्या था? क्योंकि बा, बाबर ने अपने घरों में बहुत संघर्ष कर चुका था और कहते हैं बाबर का जीवन जो है अधिकतम जंगलों में ही बिताया, क्योंकि उनके अपनों ने धोखा दिया, बार बार वो गद्दी प्राप्त करता था और बार बार अपनों ने जो है उसको गद्दी से हटा दिया करता था। तो बाबर का जीवन जंगलों में ही व्यतीत हुआ और वहाँ पर हर तरह के जो है कार्य कुशलता के विषय में जाना सीखा और समय ने उसको बहुत कुछ सिखा दिया। जैसे आपको भी समय ज़रूर सिखाएगा कि पढ़ने का तरीका क्या होता है, रूल रेगुलेशन क्या होता है। जब तक आप स्वयं ही कोशिश नहीं करोगे, जब तक आप स्वयं ही इच्छा को नहीं जगाओगे, आपको कोई जो है ज़बरदस्ती पढ़ा नहीं सकता। तो वही बात यहाँ पर बाबर के साथ हुआ कि बेशकली उसके पास जो है लोहे की कमी थी, टेक्नोलॉजी की कमी थी, लेकिन फिर भी उसकी इच्छा शक्ति ने जो है भारत का विजेता बना दिया। तो यही बात यहाँ पर आती है कि उसने युद्ध लड़ने के लिए रूमी ऑटोमन युद्ध पद्धति को अपनाया, यानी एक तरह के रूमी ऑटोमन जो युद्ध प्रणाली है, एक प्रणाली की तरह देखा जाता है। उसने इब्राहिम की सेना को दो पान जो है पंक्तियों से घेर लिया, बीच में से उसकी घुड़सवारों ने जो है तीरों और अनुभवी ऑटोमन तोपचीसों से तोपों के आक्रमण किया। देखा जाए तो इस युद्ध में तोपों का जो है बहुत काफ़ी गहरा संबंध था कि तोपों के कारण जो है जीत भी हासिल हुई। खाइयों और राह में जो है खड़ी की गई बाधाओं ने सेना को जो है दुश्मनों के विरुद्ध आगे बढ़ने में बचाव का काम भी किया। इब्राहिम लोधी की अफगानी सेना को बहुत भारी संख्या में सैनिक मारे गए, ठीक है, और इब्राहिम लोधी की युद्ध के मैदान में ही मृत्यु हो गई। यानी इब्राहिम लोधी की मृत्यु के कारण जो है सैनिक जो है अफरा तफरी मच गई और इस प्रकार दिल्ली और आगरा पर बाबर का नियंत्रण हो गया और लोधी की अपार संपदा पर भी इसका कब्जा हो गया और इस धन को बाबर के सेनापतियों और सैनिकों में बांट दिया गया। तो ये काफ़ी यहाँ पर बाबर ने चतुराई का जो है परिचय दिया कि विजय जितने भी धन दौलत थे सभी सैनिकों में बांट दिया, क्योंकि उसका ये महत्व था कि सिर्फ बारह हज़ार सैनिकों की कुशलता और उनकी जो है इच्छा शक्ति के कारण ही वो भारत पे विजय हासिल कर पाया। तो वो ये समझता था कि इस धन पे मेरा कोई अधिकार नहीं है, इस धन पे उन सभी सैनिकों का अधिकार है जो मेरे सम, सामने लड़े और अपना जीवन को जो है जो है आग के दरिया में झोंक दिया। तो इसलिए जो है यहाँ पर बाबर ने बहुत बड़ा फैसला किया कि इन धनों को जो है सेनापतियों और सैनिकों में बांट दिया जाए।
पानीपत की विजय ने बाबर को अपनी विजयों को जो है संगठित करने के लिए एक दृढ़ आधार प्रदान कर दिया, क्योंकि पानीपत की विजय सबसे महत्वपूर्ण विजय था और इब्राहिम लोधी के साम्राज्य पर अधिकार करना बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। परंतु इस समय उसके इन समस्याओं का सामना करना पड़ा, लेकिन कुछ समस्याएँ थी जो कि यहाँ पर बाबर को सामना करना पड़ा, वो यहाँ इस प्रकार थी। कहते हैं उसके कुलीन वर्ग के लोग और सेनापति मध्य एशिया में वापस लौटने के लिए उत्सुक थे, क्योंकि उन्हें भारत का वातावरण पसंद नहीं था। सांस्कृतिक दृष्टि से भी वे खुद को जो है अजनबी महसूस करते थे। तो ये बहुत बड़ी समस्या बाबर के समक्ष था कि सेनापति हो, ठीक है, सेनापति कुलीन वर्ग सब के सब जो है आपस लौट जाना चाहते थे, ठीक है, क्योंकि उनको यहाँ के वातावरण पसंद नहीं था और यहाँ की संस्कृति में अपने आप को अजनबी महसूस करते थे। यहाँ की संस्कृति अलग था, इसलिए वो रहना यहाँ पसंद नहीं करते थे, जो कि बाबर की सबसे बड़ी समस्या थी। दूसरी बात थी कि राजपूत मेवाड़ा के राजा राणा संगा के नेतृत्व के अधीन अपनी शक्ति को एकजुट करने में लगे हुए थे और मुगल सेनाओं को खदेड़ना चाहते थे। देखिए, राजपूत मेवाड़ के राजा राणा संगा के नेतृत्व के अधीन अपनी शक्ति को एकजुट करने में लगे हुए थे, यानी राणा संगा जो था उसको ये विश्वास था कि अगर मैं बाबर को आमंत्रण देता हूँ तो वो मुझे राज्य जीत के मुझे जो होगा इब्राहिम लोधी के शासक बना देगा, उसके जो है शासक सिंहासन बैठा देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर राणा संगा को सबसे बड़ा धोखा मिला। बाबर ने स्वयं यहाँ पर जो है अपना साम्राज्य विस्तार का फैसला कर लिया, जिसके वजह से जो है राणा संगा आप सैनिकों को जो है इकट्ठा करने लग गया और जो है बाबर से युद्ध करने के में लग गया, जिसकी वजह से बाबर को बहुत बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ गया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसने अपने कहते हैं जिसने कुआँ खोदा वही कुएँ में गिरा, तो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर शिक्षाप्रद है। कहते हैं आगे देखा जाए तो अगर तीसरी पॉइंट पे नज़र करें तो यही बात दर्शाता है कि अफगानियों को यद्यपि पानीपत में हार का मुंह देखना पड़ा, पर परंतु अभी भी उसके सेना उत्तर प्रदेश जो है के जो है पूर्वी भाग बिहार बंगाल में शक्ति बनाई हुई थी। वो अपनी खोई शक्ति को पुनः संगठित करने में लगे हुए थे, जो कि बाबर का बहुत बड़ी जो है समस्याओं में से एक माना जा सकता है। आरंभ में बाबर ने अपने साथियों और कुलीनों को वहीं रुक रहने के लिए और जीते गए प्रदेश को संगठित करने में उसकी मदद करने के लिए राजी कर लिया। देखिए, ये उसकी अपनी जो है कुटिलता थी, जो कि साथियों को कुलीन वर्गों को जो है वहाँ पर रहने के लिए उसने मजबूर कर दिया और सभी साम्राज्य को जो है सुगठित करने में उसने उससे मदद मांगी। इस कठिन काम में सफलता हासिल करने के बाद उसने अपने पुत्र हुमायूं को पूर्व में बसे अफगानियों को सामना करने के लिए भेजा था। और मेवाड़ के राणा रसंगा बहुत बड़ी संख्या में राजपूत राजाओं को समर्थन एकत्र करने में सफल भी हो गए थे। और इसमें प्रमुख थे जो है जालोर, सिरोही, डुंगरपुर, अंबर, मेतार इत्यादि। यानी राजा राणा संगा ने जो है मुगल को हराने के लिए उसने सभी राजपूतों को इकट्ठा कर लिया। अब देखिए यहाँ पर फिर से वही बात आती है कि राणा संगा जो था बाबर को आमंत्रण किया था, अब बाबर से उसको लड़ना पड़ रहा है, तो ये बहुत बड़ी समस्या जो थी थी यहाँ पर। चंदेरी और मेदिनी राय मेवात के हसन खान और सिकंदर लोधी के छोटे बेटे महमूद लोधी भी अपनी सेनाएं सहित राणा संगा के साथ आ मिला। शायद राणा संगा को आशा थी कि बाबर काबुल वापस चला जाएगा, लेकिन बाबर को यही रुक रहने में राणा संगा की महत्वाकांक्षा का गहरा झटका लगा। ठीक है, और ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी। बाबर को भी पूरी तरह से यह समझ आ गया था कि जब तक राणा संगा की शक्ति को छीन नहीं किया जाएगा तब तक भारत में अपनी स्थिति को संगठित करना उसके लिए संभव नहीं है, यानी संभव है ही नहीं, असंभव कार्य है। क्योंकि ये बात साफ शब्दों में था, क्योंकि कहते हैं अगर देखा जाए स्टार्टिंग में तो इसी ने जो है बाबर को आमंत्रण किया और उसका विश्वास था कि ये क्या करेगा, उसको जो है राज्य को जीत के जो है राणा संगा के हाथों सौंप देगा। लेकिन बाबर ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि बाबर ने अपने ही देश में जो है अनजानों की तरह जीवन व्यतीत करता था, कभी जंगलों में कभी वहाँ, और उसने जो था यहाँ पर जो है उसको एक पृष्ठभूमि मिल गई, एक राज्य मिल गया, एक साम्राज्य मिल गया। उसको छोड़ के जाना बाबर के लिए सही नहीं था, इसलिए बाबर ने यहाँ पर ही अपना जो है शासन करने का निश्चय किया। और ये बात जो है राणा संगा को रास नहीं आई और ये बार बार राजपूतों को इकट्ठा करके बाबर पर आक्रमण किया करता था। और ये बात बाबर को भी समझ में आ गया कि जब तक जो है राणा शक्ति राणा संगा की शक्ति को छीन नहीं किया जाएगा तब तक जो है भारत पे उसके लिए संगठित करना संभव कार्य नहीं था। बाबर और राणा संगा की सेनाओं का मुकाबला फतेहपुर सीकरी के पास एक स्थान खनावा में हुआ और सन पंद्रह सौ सत्ताईस में राणा संगा की हार हुई और एक बार फिर बाबर की बेहतरीन सैनिक युक्तियों के कारण उसे सफलता मिली, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सफलताओं में से माना जा सकता था। क्योंकि इब्राहिम लोधी की बात दूर थी हराना, लेकिन राणा संगा को हराना उसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। राणा की हार के साथ ही उत्तर भारत में उसे सबसे बड़ी चुनौती देने वाली ताकत बिखर गई, क्योंकि राणा संगा बार बार राजपूतों को इकट्ठा करके बाबर पर हमला करता था और इसकी शक्ति कमजोर नहीं थी। यद्यपि मेवाड़ के राजपूतों को जो है खनावा में गहरा आघात लगा, परंतु मेवाड़ में मेदिनी राय अभी भी बाबर को चुनौती दे रहा था। जिस बहादुरी से राज राजपूतों ने चंदेर में जो है पंद्रह सौ अट्ठाईस युद्ध किया, बाबर को मेदिनी राय पर विजय प्राप्त करने में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और इसकी हार के बाद राजपूतों की ओर से विरोध का स्वर बिल्कुल ही समाप्त हो गया था। पर अभी भी बाबर को अफगानियों को हराना था। अफगानियों ने दिल्ली पर अपना अधिकार छोड़ दिया था, परंतु पूर्व बिहार और जौनपुर के कुछ भागों में वो अभी भी काफ़ी शक्तिशाली थे।
अफगानों और राजपूतों पर पानीपत के खनावा में जीता बहुत ही महत्वपूर्ण था, परंतु विरोध के स्वर अभी भी मौजूद थे। परंतु अब हम यह कह सकते हैं कि यह जीत मुगल साम्राज्य की स्थापना की दिशा में आगे बढ़ने के लिए महत्वपूर्ण कदम था, क्योंकि देखा जाए तो यहीं से जो है अफगानों के हारने के पश्चात ही जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना और विस्तार होना शुरू हो गया। लेकिन सन 1530 में बाबर की मृत्यु हो गई। अभी जो है गुजरात, मलबा और बंगाल के शासकों के पास काफ़ी शक्तिशाली सैनिक बल था और उसका दमन नहीं हो सकता था। इस परदेशी शक्तियों का मुकाबला करने का काम हुमायूं के सामने अभी बाकी था। इस मानचित्र को देखने से आपको यह बात का आभास हो जाएगा कि बाबर का काबुल का राज्य किस प्रकार से फैला हुआ था और बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ दिखा रहा है कि मुगलों के आरंभिक विजय स्थल कैसे दिख रहे हैं। देखिए, हर क्षेत्र में जो है वो अपना अधिकार कर रखा है, जो कि मैं कोई दो राय नहीं है। इब्राहिम लोधी आपको दिख रहा है, आदिल सल्तनत दिख रहा होगा, सतलुज, झेलम, चिनाब, पंजाब, कश्मीर, सब जगह जो था बाबर के काबुल का राज्य अपना स्थापित कर लिया था, ब्रह्मपुत्र सभी क्षेत्रों में। तो कहते हैं मैप भी बहुत कुछ बता रहा है, बहुत कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है कि मुगल की साम्राज्य कैसी विस्तृत थी। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि बाबर ने अपनी कुशलता से का जो है परिचय दिया और सबसे बड़ी बात थी उसका सैनिक संगठन। कहते हैं दोस्तों, जब तक आप किसी चीज़ की संगठन नहीं करोगे, जब तक अपने आप पे रूल रेगुलेशन लागू नहीं करोगे, तो वो चीज़ आपको प्राप्त नहीं होगा। ठीक है, जैसे आपको पढ़ाई भी होता है तो इसी बात पे निर्धारित होती है कि अगर आपको पढ़ने का टेक्निक कैसा है, आप कैसे जो है पढ़ना पसंद करते हो। ठीक है, कुछ बच्चे जो होते हैं एमसीक्यू करके अपने आप को सोचते हैं कि मैं बहुत कुछ कर लिया हूँ। कुछ बच्चे जो होते हैं क्वेश्चन आंसर लर्न करके सोचते हैं कि मैं बहुत कुछ कर लिया हूँ। लेकिन कुछ बच्चे जो होते हैं समझदार होते हैं और वो क्या करते हैं, चैप्टरों का अध्ययन करते हैं। कहते हैं चैप्टरों के अध्ययन करने से एक फ़ायदा ये होती कि हर एक छोटी से छोटी बातें आपको जो है अच्छे से समझ में आ जाता है। लेकिन अगर आप एक क्वेश्चन कीजिएगा तो क्वेश्चन का आंसर ही आपको आएगा समझ। अगर चैप्टर कीजिएगा तो हर एक बात को जो है विस्तार पूर्वक लिखने योग्य बन जाइएगा। तो इसलिए Tripan study centre यही कोशिश करता है कि आपको चैप्टर के रिगार्डिंग समझाया जाए। लेकिन कहते हैं समय के साथ थोड़ा सा बदलने भी कोशिश करना चाहिए। हर बच्चा एक जैसा नहीं होता है, किसी को चैप्टर जो है बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाता है, लेकिन किसी को क्वेश्चन ही समझ में आता है। तो इसलिए Tripan study centre ये भी कोशिश कर रहा है कि आपको जो है कुछ क्वेश्चन दिया जाए जो कि आपके लिए एग्जाम व्यू से महत्वपूर्ण हो, और इसमें जो है Tripan study centre अग्रसर भी है। तो इस मैप में और भी बातें यहाँ पर दर्शाई गई है। ये तो हमारी उत्तरी क्षेत्र के पाठ को हमने देखा जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इसके जो है हमें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अनुमति सीमाएं जो है यहाँ दर्शाई गई है। लोधी राज्य के जो स्थापना जो है जो है वाइट वाइट शेप में दिखाई गई है, जो कि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखा जाए तो लोधी राज्य काफ़ी जगह पर फैली हुई थी और इसका जो है बहुत आसानी से बाबर ने दमन करके अपने राज्य का हिस्सा बना लिया, अपना राज्य बना लिया। तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। लेकिन देखा जाए तो 1530 में जब जो है बाबर की मृत्यु हुई तो सबसे बड़ी जो थी जो है सामना करना पड़ गया। कहते हैं इस इस समय जो था बहुत ही इम्पोर्टेंट बात थी हुमायूं के लिए, क्योंकि हुमायूं के फादर की मृत्यु के उपरांत राज्य को संभालना हुमायूं के लिए बहुत बड़ी चुनौती थी, क्योंकि उसके पिता ने हर संभव जो है अपना राज्य को स्थापित करने में अपनी कुशलता का सामना किया। अब हुमायूं का था परिचय देना कि इस राज्य को कैसे जो है स्थापित किया जाए और कैसे जो है आगे बढ़ाया जाए। तो इसके विषय में हम विस्तार पूर्वक आगे पाठ में करेंगे, आगे हम टॉपिक में करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। आप इसी तरह Tripan study centre को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। अच्छा लगता है तो दूसरे बच्चों तक वीडियो पहुंचाने में आपने Tripan study centre का हेल्प करना है, ठीक है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तभी जो है आपको दूसरे वीडियो का नोटिफिकेशन भी प्राप्त होगा।